hello friends, अगर आप भी रोज़ की रोटी सब्जी से ऊब चुके हैं तो आज मैं लेकर आई हूँ गेहूं के आटे से बना बहुत ही टेस्टी नाश्ता, जो बनाने में आसान है, खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार। सुबह का नाश्ता हो या रात में कुछ हल्का खाना हो तो सिर्फ दो बूंद तेल में ये रेसिपी बनकर तैयार हो जाती है। तो फिर देर किस बात की, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने लिया है एक कप गेहूं का आटा। तो आटे को हमने बारीक छलनी से छान के लिया है। मोटे आटे से इस नाश्ते को बिल्कुल ना बनाएं। अब इसमें हम डालेंगे लगभग दो बड़े चम्मच बेसन। तो बेसन डालने से यहाँ नाश्ते का टेक्सचर अच्छा आता है। अगर आप नहीं डालना चाहें तो इसे स्किप कर दें और पूरा ही नाश्ता आप गेहूं के आटे से बना सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे लगभग एक कप पानी। तो पानी को यहाँ हम थोड़ा-थोड़ा डालते हुए यहाँ एक लम्प फ्री बैटर बनाकर रेडी करेंगे। फ्रेंड्स, कभी-कभी हमारे किचन में रखे सामान में ही डिफरेंट टाइप का वेरिएशन डालकर हम कुछ यूनिक और टेस्टी बना सकते हैं। तो इसी प्रकार का ये नाश्ता है। तो यहाँ हमारा लगभग एक कप पानी से ही बैटर बनकर रेडी है। अगर हमें पानी की मात्रा और लगेगी तो हम बाद में ऐड कर लेंगे। अब इसमें हमें डालना है कुछ कटी हुई सब्जियां। तो सब्जियां आप अपनी पसंद अनुसार ले सकते हैं। बस इस बात का ध्यान रखें कि आप जो भी सब्जियां लें वो बस लंबी लंबी कटी होना चाहिए। तो सबसे पहले मैंने इसमें लिया है प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च, कटी हुई हरी मिर्च और ग्रेट किया हुआ गाजर। अब इसमें डालेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग नमक और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो यहाँ सब्जी की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग बढ़ा या घटा सकते हैं। बस इसी बात का ध्यान रखें कि सब्जियों को थोड़ा लंबा कट करके लें, जिससे हमारा नाश्ता देखने में काफ़ी यूनिक लगे और खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनेगा। यहाँ हम नाश्ते को बहुत ही कम मिर्च मसालों से बनाएंगे। तो इसमें मैंने डाला है कुछ कटी हुई धनिया पत्ती, साथ ही डाला है एक चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च। तो बस इस बात का ध्यान रखें कि हमने हरी मिर्च भी डाल रखी है। साथ ही डाले एक पिंच हींग और इसे कर देंगे मिक्स। हींग का इस नाश्ते में बहुत ही अच्छा स्वाद आता है, तो हींग को जरूर डालें। तो इसे अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद यहाँ बैटर हो गया है रेडी। तो अब लास्ट में डालेंगे इसमें हम एक चुटकी सोडा और इसे भी कर देंगे अच्छी तरीके से मिक्स। अगर आप सोडा नहीं डालना चाहते तो बस इस बैटर को बनाकर दो घंटे का रेस्ट दे दीजिए। तो यहाँ बैटर है हमारा रेडी। इधर गैस पर मैंने एक पैन को चढ़ा दिया है। अगर आपके पास नहीं है तो आप इस नाश्ते को कढ़ाई में भी बना सकते हैं। अब इसे हम अच्छे से तेल से ग्रीस कर लेंगे। तो पैन के हमारे गर्म होते ही लगभग दो चम्मच बैटर को डाल देंगे और इसे हल्का सा फैला देंगे। तो नाश्ता हमें बहुत ज़्यादा मोटा-मोटा नहीं बनाना है, इसे हल्का सा फैलाकर इसे पतला कर लेंगे। अब इसके बाद इसे हम कवर करके एक से डेढ़ मिनट कुक कर लेंगे। आप चाहें तो बिना लिड लगाए भी इसे कुक कर सकते हैं, लेकिन ऐसा करने पे टाइम थोड़ा ज़्यादा लगेगा और कवर करने से नाश्ता हमारा बहुत ही जल्दी पक जाएगा। तो एक मिनट बाद ही हम ढक्कन हटाकर देख लेते हैं।
तो यहाँ नाश्ता ऊपर से थोड़ा ड्राई दिख रहा है और इसका हल्का सा कलर भी चेंज हो गया है। तो अब इस पर डालेंगे हम लगभग एक चम्मच तेल। अब इसे हम टर्न करके दूसरी साइड से भी सेक लेंगे, जिससे कि ये अच्छा सा क्रिस्पी हो सके। तो यहाँ हमने नाश्ते को बहुत ही अच्छी तरीके से दबाते हुए सेक लिया है। तो आप देख सकते हैं कि दूसरी साइड से भी हमारे नाश्ते पे कितना अच्छा कलर आया है, ये कितना टेम्पटिंग दिख रहा है। तो अब आपको रोटी और सब्जी बनाने की ज़रूरत नहीं, बस आटे और सब्जियों से नाश्ते को बना लीजिए और इसके मज़े उठाइए। तो चलिए दूसरा भी ऐसे ही नाश्ता हम बना लेते हैं। तो बस पैन में आपको एक चम्मच तेल लगाना है, उसके बाद दो चम्मच बैटर को डालकर हल्का सा फैला लेंगे। फिर इसे कवर करके एक मिनट तक सिकने देंगे। ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा तेल और नाश्ते को टर्न करके इसे दबाते हुए हम अच्छी तरीके से सेक लेंगे जब तक कि ये क्रिस्प होकर तैयार ना हो जाए। तो यहाँ एक कप गेहूं के आटे से ढेर सारा नाश्ता बनकर तैयार है। तो आप चाहें तो इस बैटर का नाश्ता बनाकर बच्चों को दें और बचा हुआ बैटर आप फ्रिज में भी रख सकते हैं। बहुत ही कम मिर्च मसालों वाला ये healthy nasta बनकर तैयार है। recipe अगर अच्छी लगी हो तो करें इसे लाइक, चैनल को subscribe और वीडियो को friends और family में शेयर। मिलते हैं किसी और वीडियो में नई recipe के साथ। Thank you.